Hello guys, how are you? I hope you are well and doing well. Welcome back in Postmortem Point. जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि यहाँ पे क्या Chapterwise आने वाले संभावित क्वेश्चनों का क्या किया जाएगा, Postmortem किया जाएगा। याद रखिए आपके Board exam में सवाल आएगा तो यहीं से आएगा, ठीक है। तो आइए Chapterwise क्या करते हैं, Postmortem करना प्रारंभ करते हैं। देखिए पहला चैप्टर जो है Reproduction in Organism, ये सिलेबस से हटा दिया गया इस बार। तो क्या करेंगे, उसको छोड़ करके जिन चैप्टरों से सवाल आ सकते हैं उनका Postmortem करना प्रारंभ करते हैं। तो देखिए सबसे पहला जो दूसरा चैप्टर है उसका नाम क्या है, Sexual Reproduction in Flowering Plant, यानी पुष्पी पौधों में लैंगिक प्रजनन, ठीक है। तो यहां से देख सकते हैं कौन कौन सवाल आ सकते हैं। देखिए सबसे पहला जो सवाल है Microsporogenesis, यानी लघु बीजाणु जनन से आ सकते हैं। दूसरा है Megasporogenesis, यानी दीर्घ बीजाणु जनन सवाल आ सकते हैं। यहां तक कि अब क्या Pollination यानी परागण से भी सवाल आ सकते हैं कि परागण के प्रकार क्या-क्या होते हैं, परागण के कारक क्या-क्या होते हैं, यानी किन-किन विधियों से परागण होता है और उनके एग्जाम्पल क्या-क्या होते हैं। अभी डिटेल में हम अध्ययन करेंगे। और क्या और देखेंगे Out-breeding device, यानी बहि प्रजनन युक्तियां क्या होती हैं, बहि प्रजनन युक्तियां, ठीक है। तो इनके बारे में बात करेंगे। तो बहि प्रजनन युक्तियों का जो मुख्य तात्पर्य होता है कि ऐसी युक्तियां जिनसे स्वपरागण को रोका जाए और पर परागण को बढ़ावा दिया जाए, ऐसी युक्तियों को बोलते हैं बहि प्रजनन युक्तियां या Out-breeding devices बोलते हैं। इसके अंतर्गत देखिए क्या आती है, डाइक्लिनी आती है, डाइकोगेमी आती है, हेट्रोस्टाइली आती है, हर्कोगेमी आती है, सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी आती है और मेल स्टेरिलिटी आती है। ये किसके अंतर्गत आते, आते हैं? ये सब Out-breeding devices के अंतर्गत आते हैं। तो आइए और देख सकते हैं, Double Fertilization सवाल आएगा, श्योर है, कंफर्म होता है क्या Double Fertilization सवाल आए। फ्रूट भी आ सकता है। फ्रूट में कौन कौन से फ्रूट है? पार्थेनोकार्पिक फ्रूट यानी अनिषेक फल किसे बोलते हैं, फाल्स फ्रूट किसे बोलते हैं, माने आभासी फल या छद्म फल या कूट फल किसे बोलते हैं। दूसरा ट्रू फ्रूट या वास्तविक फ्रूट किसे कहते हैं, इससे भी सवाल आ सकते हैं। Tapetum सवाल आ सकते हैं, Endosperm सवाल आ सकते हैं, Emasculation क्या इससे सवाल आ सकते हैं, Apomixis से सवाल आ सकते हैं, Polyembryony यानी बहुभ्रूणता से भी सवाल आ सकते हैं। अब ध्यान रखिएगा, अब कुछ संरचनाएं आ सकती हैं, जैसे Ovule की संरचना क्या होती है, तो Ovule की संरचना आ सकती है। साथ ही साथ Embryo sac की संरचना क्या होती है, ये भी एग्जाम में आ सकता है। और Angiospermic Flower यानी एक नॉर्मल Angiospermic Flower आवृतबीजी पौधे का, आवृतबीजी पुष्प का चित्र आ सकता है। तो ये क्या है, इस चैप्टर से संभावित क्वेश्चन है कि क्या क्या इस चैप्टर से आ सकते हैं। तो आइए एक एक टॉपिक का हम क्या कर रहे हैं, Postmortem करना प्रारंभ करें। तो Microsporogenesis का मतलब होता है लघु बीजाणु जनन, यानी कि वह प्रक्रिया जिसके द्वारा लघु बीजाणु मातृकोशिका से अर्धसूत्री विभाजन के परिणाम स्वरूप लघु बीजाणु का निर्माण होता है, उसे बोलते हम लोग हैं लघु बीजाणु जनन, ठीक है, या Microsporogenesis. देखिए इस प्रक्रिया में एक लघु बीजाणु मातृकोशिका से, अ, चार लघु बीजाणु का निर्माण होता है और चारों लघु बीजाणु अलग-अलग होकर के परागकण का निर्माण करते हैं, ठीक है। ऐसे ही बात करें क्या, Megasporogenesis का मतलब होता है कि दीर्घ बीजाणु मातृकोशिका या गुरु बीजाणु मातृकोशिका से अर्धसूत्री विभाजन के परिणाम स्वरूप गुरु बीजाणु के निर्माण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, गुरु बीजाणु जनन कहते हैं। समझिएगा, गुरु बीजाणु मातृकोशिका या दीर्घ बीजाणु मातृकोशिका में अर्धसूत्री विभाजन के परिणाम स्वरूप गुरु बीजाणु या दीर्घ बीजाणु के निर्माण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, दीर्घ बीजाणु जनन या गुरु बीजाणु जनन कहते हैं। अंग्रेजी बोलते हैं Megasporogenesis, ठीक है। अब ध्यान समझिएगा, इसके परिणाम स्वरूप एक दीर्घ बीजाणु मातृकोशिका से केवल एक ही क्या बनता है, बनता तो चार है दीर्घ बीजाणु, लेकिन तीन डीजनरेट हो जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं, बचता सिर्फ क्या, एक सिर्फ बचता है, याद रखिएगा, ठीक है। तो आगे आप देख सकते हैं परागण क्या होता है। तो परागण जो होता है, ध्यान समझिएगा, परागण जो है कि परागकोश से परागकणों का वर्तिकाग्र पर स्थानांतरण की प्रक्रिया को परागण कहते हैं। ध्यान समझिएगा कि परागण जो है वो तीन तरह का होता है, एक होता है स्वपरागण, एक होता है सजात पुष्पी परागण और एक होता है परपरागण। स्वपरागण का मतलब होता है जब परागण की प्रक्रिया एक ही पुष्प के बीच संपन्न हो, जो पुष्प द्विलिंगी होते हैं उनमें सामान्यतः क्या होता है, स्वपरागण देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो उसे क्या बोलेंगे, स्वपरागण, ठीक है। जब एक ही पेड़ पे दो अलग-अलग पुष्पों के बीच परागण की प्रक्रिया संपन्न होती है तो उसे बोलते हैं सजातीय पुष्पी परागण, अंग्रेजी में बोलते हैं जिटोनोगैमी, है ना। आगे बात करेंगे जीनोगैमी की। परागण की प्रक्रिया दो अलग-अलग पुष्पों के बीच संपन्न होती है, उसे बोलते हैं परपरागण। तो ध्यान रखिएगा, अब ये परागण के प्रकार हो गए, अब इनके एजेंट, तो ध्यान समझिएगा कि जो परागण की प्रक्रिया है ये दो कारकों द्वारा संपन्न होती है। एक कारक होते हैं जैविक कारक माने जीवित, और एक होते हैं अजैविक कारक माने क्या होते हैं, निर्जीव, ठीक है, याद रखेंगे। तो जीवित, तो अजैविक में स्पेशली कौन कौन आएगा, वायु आएगा और जल आएगा। तो आप इन सबों के एग्जाम्पल याद रखेंगे, किससे वायु द्वारा होता है, किससे जल द्वारा होता है। तो ध्यान रखिएगा, जो वायु द्वारा परागण होता है वो सामान्यतः घासों में होता है, उन पुष्पों में होता है जिनमें विशेष गंध नहीं होती है, कोई मकरंद नहीं होता है, कोई सुगरी सबस्टेंस नहीं होता है, है ना, उनका बहुत विशेष कलर नहीं होता है। इन सब में क्या होता है, इन सबों में होता है क्या, अजैविक कारक द्वारा परागण, या जल द्वारा बोले या फिर वायु द्वारा बोले, है ना, याद रखिएगा। तो अब याद रखेंगे कि जल द्वारा परागित पुष्पों के नाम क्या है, ठीक है, और वायु द्वारा परागित पुष्पों के नाम क्या है, आप लोग क्या करेंगे, याद रखेंगे, है ना, और कमेंट बॉक्स में मेंशन कर देंगे क्या क्या नाम है। आगे देखते हैं कि अब जो परागण है वो जैविक कारक उसके क्या क्या है, तो याद रखेंगे जैविक कारक में कई कारक आते हैं। स्पेशली इसमें क्या था, कीट, कीट आते हैं। तो हम बोलेंगे कि अब याद रखेंगे कि जब परागण की प्रक्रिया कीट द्वारा संपन्न होती है, है ना, क्या होती है, कीट द्वारा क्या हो, संपन्न हो। तो एग्जाम्पल याद रखेंगे कि उन पुष्पों का नाम याद रखेंगे जिनमें क्या, कीट द्वारा परागण होता है। कीट में भी कौन मुख्य होते हैं, मुख्य होते हैं कौन से, मधुमक्खी होते हैं, याद रखिएगा मधुमक्खी होते हैं, भौरे होते हैं, सब क्या होते हैं, मुख्य कारक है जैविक के। और भी बहुत सारे, सांप द्वारा होता है, घोघा द्वारा होता है, है ना, हाथी द्वारा होता है, चींटी द्वारा होता है, ठीक है, चमगादड़ द्वारा होता है, तो इन सब के द्वारा भी परागण की प्रक्रिया संपन्न होती है, ठीक है। तो ये क्या थे परागण के कारक। अब एग्जाम्पल भी याद रखें कि जल, जल द्वारा किसमें परागण होता है, किन पुष्पों में, और वायु द्वारा किन पुष्पों में परागण होता है, साथ ही साथ कीट द्वारा किन पुष्पों में परागण होता है। तो ये सब तीनों बातें याद रखेंगे, एग्जाम में आ सकता है, ठीक है। Out-breeding device का मतलब होता है ऐसी युक्तियां जो पर परागण को बढ़ावा दे और स्वपरागण को रोके। आगे आप लोग देख रहे हैं कि Double Fertilization क्या होता है, तो याद देखिएगा Double Fertilization सबसे पहले इससे एक नंबर का सवाल आ सकते हैं कि Double Fertilization किन पुष्पों में देखा जा सकता है, तो बात करेंगे आवृत बीजी पुष्पों में देखा जा सकता है। और बात करेंगे कि Double Fertilization की खोज किसने की, तो Double Fertilization की खोज सबसे पहले नवाश्चीन ने लिली प्लांट में की थी, है ना, किसमें की थी, लिली प्लांट में की थी, याद रखिएगा। अब बात करेंगे और Double Fertilization से और बहुत सारी बातें होती है, तो आप लोग क्या करेंगे, याद रखेंगे थोड़ी बातें, है ना। चलिए अब याद रखेंगे फ्रूट क्या होता है, तो फ्रूट बोलेंगे एक निषेचित अंडाशय को फ्रूट कहते हैं, या निषेचन के पश्चात अंडाशय फ्रूट में परिवर्तित हो जाता है। अब फ्रूट तीन तरह के होते हैं, एक पार्थेनोकार्पिक फल का मतलब होता है अनिषेक फल, यानी कि बिना निषेचन के निर्मित फल को क्या बोलते हैं, अनिषेक फल बोलते हैं, और इनमें बीज अनुपस्थित होते हैं, याद रखिएगा। फाल्स फ्रूट किसे बोलते हैं कि जब फल निर्माण की प्रक्रिया में अंडाशय के अतिरिक्त पुष्प के अन्य भाग भी भाग लेते हैं तो उससे निर्मित फल को क्या बोलते हैं, फाल्स फ्रूट या आभासी फ्रूट या सूडो फ्रूट कहते हैं। याद रखिएगा कि जब फल निर्माण की प्रक्रिया में अंडाशय के अतिरिक्त पुष्प के अन्य भाग भी भाग लेते हैं तो ऐसे निर्मित फल को क्या बोलते हैं, फॉल्स फल कहते हैं, याद रखिए। एग्जाम्पल क्या हो सकते हैं, सेब हो सकता है, नाशपाती हो सकता है, एनसीईआरटी में मेंशन है। आइए बात करते हैं ट्रू फ्रूट की किसे बोलते हैं, कि वास्तविक फल किसे बोलते हैं, तो अंडाशय से निर्मित फल को क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, अंडाशय से निर्मित फल को बोलते हैं वास्तविक फल। और देखिएगा Tapetum क्या होता है, तो Tapetum जो है ये पराग कोश की सबसे आंतरिक भित्ति होती है, उसे हम क्या बोलते हैं, Tapetum. इसका प्रमुख कार्य क्या होता है, इसका प्रमुख कार्य होता है विकासशील परागकणों को भोजन प्रदान करना होता है। किसका प्रमुख कार्य होता है, Tapetum का, ठीक है। इन Tapetum में एक, एक कोश, Tapetum की कोशिकाओं में कई सारे केंद्रक देखने को मिल सकते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। अब बात करेंगे Endosperm क्या होता है, हिंदी में बोलते हैं भ्रूणपोष। Endosperm का मतलब होता है, इंडो माने होता है अंदर, स्पर्म माने होता है बीज, बीज के अंदर उपस्थित वे संरचनाएं जो, याद रखिएगा, बीज के उपस्थित, बीज के भीतर उपस्थित वे संरचनाएं जो विकासशील भ्रूण को पोषण प्रदान करती हैं, भोजन प्रदान करती है, उसे क्या बोलते हैं? Endosperm बोलते हैं या भ्रूणपोष। भ्रूणपोष का मतलब क्या था? भ्रूण को पोषण देने वाली संरचना, उसे क्या बोलते हैं? भ्रूणपोष बोलते हैं। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, जैसे नारियल में जो पानी होता है वो क्या होता है? वो भ्रूणपोष होता है। फ्री न्यूक्लियर Endosperm क्या होता है? फ्री न्यूक्लियर Endosperm किसमें होता है? नारियल का पानी हो गया। नारियल की जो गरी होती है, गिरी बोलते हैं, वो भी क्या होता है? Endosperm होता है, सेलुलर Endosperm होता है। चलिए ठीक है, तो Endosperm क्या मतलब है कि भ्रूण को पोषण प्रदान करने वाली संरचना क्या बोलते हैं? भ्रूणपोष बोलते हैं। आइए बात करते हैं Emasculation का मतलब होता है विपुंसन। विपुंसन का मतलब होता है कि जो, अ, द्विलिंगी पुष्प हैं उनकी कली अवस्था में, कली अवस्था में नर भाग को काट के हटा देने की प्रक्रिया क्या बोलते हैं? विपुंसन बोलते हैं। ठीक है, यह प्रक्रिया सामान्यतः सुबह के टाइम की जाती है, क्योंकि, क्योंकि सुबह के टाइम में क्या होता है, टिश्यू का जो प्रोलिफरेशन होता है, निर्माण होता है, वो जल्दी जल्दी हो सकता है, तो जो काटने के बाद जो घाव बनेगा वो जल्दी से भर सकता है, इस वजह से इसे सुबह आठ नौ बजे के दौरान की जाती है। कौन सी प्रक्रिया? आठ नौ या नौ दस बजे के दौरान क्या की जाती है? कौन सी? Emasculation. ठीक है, याद रखिएगा। आप बात करेंगे Apomixis. Apomixis का मतलब था असंग जनन। इसका हिंदी में तात्पर्य क्या होता है? असंग जनन। Apomixis को असंग जनन कहते हैं। Definition देखेंगे, बिना निषेचन के, बिना निषेचन के बीज निर्माण की प्रक्रिया को असंग जनन कहते हैं। ये जो है सेक्सुअल Reproduction को मिमिक करता है। क्या करता है? सेक्सुअल Reproduction को मिमिक करता है, यानी जो Apomixis है वो अलैंगिक प्रजनन की विधि है। चलिए आगे बात करेंगे Polyembryony का मतलब होता है कि जब, अ, एक ही बीज के अंदर कई सारे भ्रूण का निर्माण हो, Embryo sac जो अंडाशय है उसके अतिरिक्त कई संरचनाएं मिलके, जैसे न्यूक्लियस वगैरह मिलकर क्या बनाए, कई भ्रूण का निर्माण करें, तो उसे क्या बोलेंगे? Polyembryony. Polyembryony का मतलब क्या होता है कि जब एक ही बीज के अंदर कई भ्रूण दिखाई दे, इसे क्या बोलते हैं? Polyembryony बोलते हैं। ये सिट्रस में, मैंगो में देखने को मिलता है। सिट्रस माने नींबू और आम में देखने को मिलता है। इसकी खोज सबसे पहले जो है 1719 में एंटोनी वॉन लीवेनहॉक ने की थी। किसकी? Polyembryony खोज किसने की थी? सन 1719 ईस्वी में एंटोनी वॉन लीवेनहॉक ने की थी। अब देखिए ध्यान से, इन संरचनाओं की आपके एग्जाम में ये जो लिखा गया है इनकी संरचना एग्जाम में आ सकता है, तो आप लोग क्या करेंगे, इनकी संरचना को याद रखेंगे। Ovule क्या होता है, ठीक है, Ovule इनमें फ्यूनिकल क्या है, है ना, फ्यूनिकल किसे बोलते हैं, और माइक्रोपाइल किसे बोलते हैं, चलाजा किसे बोलते हैं, इंटेगुमेंट किसे बोलते हैं, इससे बातें क्या करेंगे आप लोग याद रखेंगे। Embryo sac में ध्यान रखेंगे, Embryo sac जो होता है वो सेवन सेल्ड एट न्यूक्लिएटेड संरचना होती है, ठीक है, सेवन सेल्ड सात कोशिकीय और आठ केंद्र की संरचना होती है, जिसमें क्या होता है, एक बड़ी सी कोशिका जिसे बोलते हैं सेंट्रल सेल, और तीन उसके ऊपर क्या होती है, छोटी छोटी कोशिका जिसे बोलते हैं एंटीपोडल सेल या प्रतिव्यासांत कोशिका, और तीन नीचे कोशिका होती है जिनमें दो बोलते हैं सिनर्जिड सेल या सहायक कोशिका, और एक को बोलते हैं एग। जो सिनर्जिड सेल होती है इनका प्रमुख कार्य क्या होता है कि जो पराग नली है उसको डायरेक्शन देना, क्या करना, डायरेक्शन देना, ठीक है, केमिकल का स्रावण करती है और क्या करती है, इसको सूचना देती हैं। तो याद रखिएगा, अब हम क्या करेंगे, अगले चैप्टर की बात करेंगे कि अगला चैप्टर कौन सा है और इससे क्या-क्या सवाल आ सकते हैं। आइए अब नेक्स्ट चैप्टर की एनालिसिस करना प्रारंभ करते हैं। ठीक है, तो अब अगला चैप्टर है Human Reproduction, यानी मानव में जनन। तो इससे क्या सवाल आ सकते हैं, Gametogenesis से रिलेटेड सवाल आ सकते हैं। Gametogenesis का मतलब होता है युग्मक जनन। अब युग्मक जनन दो तरह का होता है, Spermatogenesis यानी शुक्राणु जनन और Oogenesis यानी अंड जनन। ठीक है, तो दोनों प्रक्रियाएं आप क्या करेंगे, पढ़ के जाएंगे, इससे सवाल एग्जाम में आ सकते हैं। ठीक है, चलिए अब Fertilization क्या होता है, Fertilization का स्थल क्या होता है। तो आप लोगों को पता होगा Fertilization का स्थल क्या होता है, फैलोपियन ट्यूब या ओविडक्ट। अब ओविडक्ट में कहां होता है, एम्पुला वाले भाग में होता है। और वास्तव में एग्जैक्ट पोजीशन क्या होती है, एम्पुलरी इस्थमस जंक्शन पे होता है क्या, Fertilization. ठीक है, तो याद रखिएगा। अब बात करेंगे इंप्लांटेशन क्या होता है। इंप्लांटेशन का मतलब होता है जो निषेचन के बाद जो जाइगोट है, जाइगोट से क्या बनेगा, भ्रूण बनेगा। भ्रूण गर्भाशय में जो फिट होता है, वहां धंसता है, जिसे क्या बोलते हैं, इंप्लांटेशन। तो इंप्लांटेशन का स्थल क्या है, गर्भाशय। किस अवस्था में होता है, तो ब्लास्टोसिस्ट अवस्था में या ब्लास्टुला अवस्था में क्या होता है, इंप्लांटेशन होता है, याद रखिएगा। अगला देख सकते हैं कि Placenta क्या है, Placenta के कार्य क्या है, इसके बारे में आप पढ़ के जरूर जाइए, क्या होता है Placenta और इसके कार्य क्या होते हैं। अगला है Path of sperm, कि Sperm के मार्ग क्या है, कहां पे Sperm बनता है और कहां से कहां निकलता है। अगर आप लोग Sperm के बारे में डिटेल एक्सप्लेनेशन चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां पे मैंने Sperm का लिंक दे दिया है। ठीक है, और वहां पे आप क्या कर सकते हैं, वहां पे आप Sperm के बारे में डिटेल वीडियो देख सकते हैं। ठीक है, अब देखिए ध्यान से, अब आप लोगों को चित्र डायग्राम भी पता होना चाहिए। डायग्राम एग्जाम में आता है, श्योर होता है। तो डायग्राम जो है Male Reproductive System से आ सकता है, यानी नर प्रजनन तंत्र से आ सकता है, और मादा प्रजनन तंत्र या स्त्री प्रजनन तंत्र का भी चित्र बनाने को आ सकता है, साथ ही साथ शुक्राणु का भी चित्र बनाने के लिए आ सकता है। तो शुक्राणु का और Male Reproductive System का अगर आप लोग डिटेल वीडियो देखना चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, आप डिस्क्रिप्शन में जा करके हमारे चैनल को देख सकते हैं, या फिर आप क्या करें, आप, अ, यूट्यूब में सर्च बार में जाएं और वहां पे सर्च करें कि Male Reproductive System का Postmortem आ जाएगा, या फिर आप क्या सर्च कर सकते हैं, आप सर्च कर सकते हैं Sperm का Postmortem, तो क्या आ जाएगा। ठीक है, तो आइए देखते हैं अगले चैप्टर से Reproductive Health से क्या क्या सवाल आ सकते हैं। तो देखिए यहां से सबसे पहले सवाल आ सकता है फैमिली प्लानिंग। क्या होता है फैमिली प्लानिंग, कब होती, कब से प्रारंभ हुई फैमिली प्लानिंग। तो याद रखिएगा फैमिली प्लानिंग का माने परिवार नियोजन। ठीक है, इंडिया में उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में प्रारंभ हुआ था, जवाहरलाल नेहरू की जो गवर्नमेंट थी उस समय क्या उन्होंने क्या, उन्हीं के नेतृत्व में फैमिली प्लानिंग पूरे वर्ल्ड में, दुनिया में सबसे पहले भारत में प्रारंभ हुआ था। याद रखिएगा। अब इसमें फैमिली प्लानिंग के अंतर्गत क्या आते हैं, आइडियल कंट्रासेप्टिव क्या होते हैं, माने आदर्श गर्भ निरोधक क्या होता है कि देखिए अब ध्यान समझिएगा, उसके बारे में पता होना चाहिए कौन कौन से गर्भ निरोधक, इसके प्रकार क्या क्या होते हैं वो भी पता होना चाहिए। ठीक है, तो मैं कुछ बातें बता दे रहा हूं कि अब कंट्रासेप्टिव में आइडियल कंट्रासेप्टिव क्या होता है कि जो इजीली अवेलेबल हो, जिसके कोई साइड इफेक्ट ना हो, जो सेक्सुअल इंटरकोर्स के दौरान जो कोई फर्क न पड़ता उसको, है ना, माने उसके यूज से जो हमारी जो डिजायर है लेबिडो, उससे उस पर कोई फर्क न पड़े। ये सब क्या होते हैं, आइडियल कंट्रासेप्टिव के गुणधर्म होते हैं। तो आप इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ सकते हैं, ठीक है। क्या होते हैं इसके प्रकार क्या क्या होते हैं, जैसे ओरल पिल्स क्या है, कॉपर टी क्या है, ठीक है, कॉपर टी के बारे में आप पढ़ सकते हैं, स्पर्मेटोसाइड क्या होता है, ठीक है, और जो बैरियर मेथड क्या होते हैं, जैसे कॉन्डोम वगैरह हो गया, ये सभी क्या आप इस बारे में पढ़ सकते हैं। साथ ही साथ एसटीडी क्या होता है, वीडी क्या होता है, आरटीआई क्या होता है। एसटीडी का मतलब सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज, और वीडी का मतलब क्या होता है, वेनरल डिजीज। आरटीआई का मतलब क्या होता है, रिप्रोडक्टिव ट्रैक इन्फेक्शन। तो ये सब क्या होते हैं, इसके एग्जांपल क्या है, सिफिलिस क्या है, गोनोरिया क्या है, एचआईवी क्या है, हेपेटाइटिस बी क्या है, सब क्या है, इसके एग्जांपल एग्जाम में इससे सवाल पूछे जा सकते हैं। और देख सकते हैं आर्ट असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी, यानी जो लोग मां नहीं बन सकते हैं उनके लिए क्या ये विधियां कौन कौन सी है, आप क्या कर सकते हैं इसके बारे में पढ़ सकते हैं। क्या होता है आईवीएफ यानी टेस्ट ट्यूब बेबी क्या होता है, जिप्ट जाइगोट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफर क्या होता है, गैमेट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफर क्या होता है, ये सब किसके अंदर आते हैं, आईयू टी के अंतर्गत आते हैं, इंट्रायूट्राइन ट्रांसफर के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। और याद रख सकते हैं आईसीएसआई क्या होता है, माने इंट्रासाइटोप्लाज्मिक Sperm इंजेक्शन क्या क्या होता है। आप लोग टीवी प्रचार देखे होंगे इंदिरा आईवीएफ, वहां पे क्या होता है, एक सेल होती है उसमें क्या होता है, इंजेक्शन लगाते हैं तो क्या होता है, वही होता है। आ, क्या करते हैं हम लोग कि जो ओवा होता है उसके अंदर क्या करते हैं, डायरेक्ट Sperm को पहुंचाते हैं, जिसे क्या बोलते हैं, इंट्रासाइटोप्लाज्मिक Sperm इंसेमिनेशन बोलते हैं ना, याद रखिएगा। इसके बारे में क्या करना, आर्ट क्या होता है, असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी क्या होती है, इसके प्रकार क्या क्या होते हैं, आईवीएफ क्या है, टेस्ट ट्यूब बेबी क्या है, गिफ्ट जिप्ट क्या है, गिफ्ट क्या है, आईसीएसआई क्या है और एआई क्या है, इस सब बारे में क्या करना आप पढ़ना। देखिए जैसे आईवीएफ का होता है इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, जिप्ट का क्या होता है, गैमेट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफर क्या होता है, और जाइगोट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफर क्या होता है, इंट्रासाइटोप्लाज्मिक Sperm इंजेक्शन क्या होता है, और आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन क्या होता है, या फिर आई यू आई का मतलब होता है इंट्रायूट्राइन इंसेमिनेशन क्या होता है, इन सब के बारे में क्या आप पढ़ लेंगे। एम टी पी क्या है, मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी क्या होता है, या इसको बोलते हैं इंड्यूस एबॉर्शन, ठीक है। ये सब क्या क्या है इनके बारे में आप लोग क्या करके पढ़ के जाएंगे और इससे श्योर ये सवाल एग्जाम में आएगा। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम नए चैप्टर क्या करेंगे, Postmortem करना प्रारंभ करते हैं।
तो आइए
ठीक है, अब अगले चैप्टर का Postmortem करना प्रारंभ करते हैं। चैप्टर नंबर पांच, principle of inheritance and variation. Principle of inheritance and variation, Hindi में बोलते हैं वंशागति का सिद्धांत एवं विभिन्नताएं, ठीक है। तो इससे पहले पहला क्या पढ़ेंगे, मेंडल। मेंडल ने किस पे अपना एक्सपेरिमेंट किया था, तो कौन सा पौधा था, मटर का पौधा। वैज्ञानिक नाम क्या है, पाइसन सैटिवम। इनके प्रयोग काल का समय क्या था, तो 1856 से 1863 तक, याद रखेंगे। और साथ ही साथ इन्होंने मटर के कितने जोड़ी लक्षणों का प्रयोग किया था अपने प्रयोग के दौरान, तो याद रखेंगे चौदह लक्षण या सात जोड़ी लक्षण। क्या क्या थे वो भी क्या करेंगे आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। जैसे पौधे की लंबाई थी, है ना, और पुष्प का रंग था, पुष्प की स्थिति थी, बीज का आकार था, बीज के आवरण का रंग था, फली का आकार करेंगे आप याद रखेंगे, ठीक है। अब फिर क्या करेंगे कि मेंडल के नियम कौन कौन से हैं वो याद रखेंगे। कौन कौन से नियम है मेंडल के? तीन नियम होते हैं, कौन कौन सा? प्रभाविता का नियम, पृथक्करण का नियम और स्वतंत्र विभवन का नियम। प्रभाविता का नियम यानी law of dominance, law of segregation, law of independent assortment. तो आप क्या करेंगे, याद रखेंगे, ठीक है। फिर एफ टू पीढ़ी के लिए लॉ ऑफ सेग्रीगेशन का जिन रूप क्या होगा, दृश्य रूप क्या होगा। तो जिन रूप जो होगा एक अनुपात दो अनुपात एक और दृश्य रूप क्या होगा तीन अनुपात एक, याद रखिएगा। ऐसे स्वतंत्र विभवन के लिए जो द्वितीय पीढ़ी में जो जिन रूप क्या होगा एक अनुपात दो अनुपात एक, दो अनुपात चार अनुपात दो और एक अनुपात दो अनुपात एक, याद रखेंगे। क्या होता है कि जो दृश्य रूप होता है वो क्या होता है नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात एक। तो याद रखिएगा एकल संकर संकरण के लिए द्वितीय पीढ़ी के लिए जिन रूप क्या होगा एक अनुपात दो अनुपात एक और दृश्य रूप क्या होगा तीन अनुपात एक। ऐसे ही द्विसंकर संकरण के लिए एफ टू पीढ़ी में जिन रूप क्या होगा एक अनुपात दो अनुपात एक, दो अनुपात चार अनुपात दो और एक अनुपात दो अनुपात एक, और साथ साथ दृश्य रूप क्या होगा नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात एक, याद रखेंगे नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात एक, नाइन थ्री थ्री वन, याद रखिएगा। अब ऐसे क्या करेंगे, अब जो टेस्ट क्रॉस है, अगर टेस्ट क्रॉस पूछ दिया परीक्षार्थ संकरण क्या होता है, प्रथम एकल संकर संकरण के लिए परीक्षार्थ संकरण का जिन रूप क्या होगा, है ना, और द्विसंकर संकरण के लिए क्या होगा। तो याद करेंगे एकल संकर संकरण के लिए टेस्ट क्रॉस का जो रेशियो होता है एक अनुपात एक होता है और द्विसंकर संकरण के लिए एक अनुपात एक अनुपात एक अनुपात एक होता है, याद रखिएगा। फिर याद रखेंगे इनकम्प्लीट डोमिनेंस क्या है, माने अप्रभाविता का नियम क्या है और सप्रभाविता का नियम क्या है। तो ये दोनों जो है वो मेंडल के प्रथम नियम प्रभाविता के नियम का क्या है, अपवाद है, याद रखेंगे क्या है। फिर inheritance of AB blood group, ABO blood group यानी एबीओ रक्त समूह की वंशागति, याद रखेंगे। इसे सवाल पिछले साल पूछा गया है, ठीक है, पिछले साल पिछले वर्षों में क्या हुआ है, जितने टॉपिक बता रहा हूं इन टॉपिक को सवाल पूछा गया है, याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्या है कि क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस यानी वंशागति का आणविक सिद्धांत क्या होता है, किसने दिया है, सटन वॉवरिन दिया है 1902 में, और इसको एक्सपेरिमेंटली प्रूफ किसने किया था, एक्सपेरिमेंटली प्रूफ किसने दिया था, टी एच मॉर्गन ने दिया था, तो याद रखेंगे। फिर इसमें लिंकेज क्या होता है, लिंकेज क्या होता है और रिकॉम्बिनेशन क्या होता है, ये भी बातें क्या करेंगे, रिलेशन क्या होता है और लिंकेज क्या होता है, संलग्नता क्या होती है, इसके बारे में भी क्या करेंगे आप लोग याद रखेंगे। आगे कि लिंग निर्धारण क्या होता है, लिंग निर्धारण और फिर इसके प्रकार माने किसमें कौन कौन सा लिंग निर्धारण होता है, तो याद रखिएगा क्या होता है लिंग निर्धारण, याद रखेंगे। मानव में लिंग निर्धारण कैसे होता है याद रखेंगे, पक्षी में कैसे होता है याद रखेंगे, और हनी बी यानी मधुमक्खी में कैसे होता है भी याद रखेंगे। तो लिंग निर्धारण याद रखेंगे, पक्षी में लिंग निर्धारण, मानव में और मधुमक्खी में लिंग निर्धारण कैसे होता है, इसके बारे में क्या करेंगे आप लोग पढ़ के जाएंगे Board exam में। उत्परिवर्तन क्या होता है, इसके प्रकार क्या होते हैं, क्या होता है म्यूटेशन और इसके प्रकार क्या होते हैं, इस सब के बारे में क्या करके आप पढ़ के जाएंगे, ठीक है। आगे देखेंगे मेंडेलियन डिसऑर्डर, माने मेंडली विकार कौन से हैं, उसके प्रकार कौन कौन से हैं। तो याद रखेंगे मेंडली विकार छह तरह के होते हैं। क्या क्या नाम है, पहला है हीमोफीलिया है, कलर ब्लाइंडनेस है, सिस्टिक फाइब्रोसिस है, फिनाइलकीटोन्यूरिया, एल्केप्टोन्यूरिया और थैलेसीमिया। तो आप छह के नाम याद करके जाएंगे। और साथ साथ क्रोमोसोमल डिसऑर्डर क्या होते हैं, गुणसूत्री विकार क्या होते हैं, इसमें तीन तरह का है, हर साल एग्जाम में आता है, Down syndrome, Turner syndrome, Klinefelter syndrome. कौन कौन सा, Down syndrome, Turner syndrome, Klinefelter syndrome. याद करके जाएंगे, एग्जाम में हर साल सवाल इससे आते हैं, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, अब नेक्स्ट चैप्टर का Postmortem करना प्रारंभ करते हैं। तो आइए अब अगले चैप्टर का Postmortem करना प्रारंभ करते हैं, जिसका नाम क्या है, chapter number six, molecular basis of inheritance, यानी वंशागति का आणविक आधार। तो अब इसमें आपको क्या क्या पढ़ के जाना याद रखिएगा, डीएनए के बारे में पढ़ के जाएंगे, आरएनए और इसके प्रकार के बारे में पढ़ के जाएंगे, साथ ही साथ डीएनए और आरएनए में अंतर क्या होता है ये भी पढ़ के जाएंगे। अब देखिए डीएनए की जो संरचना है वो आनी चाहिए, डीएनए की संरचना क्या होती है, और वॉटसन और क्रिक का जो डबल हेलिकल मॉडल है जो बी डीएनए को दिए, बी डीएनए पे दिया गया था वो क्या होता है वो भी आप पढ़ के जाएंगे। और साथ साथ वॉटसन और क्रिक का जो मॉडल है उसके गुणधर्म क्या होते हैं वो भी पढ़ के जाएंगे, याद रखिएगा। अगली बात यह है कि डीएनए की पैकिंग, कि डीएनए की जो पैकिंग होती है, जैसे डीएनए जो हमारी बॉडी में होता है एक नॉर्मल सेल में, वो लगभग दो दशमलव दो मीटर लंबा होता है। कितना होता है, दो दशमलव दो मीटर लंबा होता है, लेकिन कोशिका माइक्रोमीटर में होती है। तो डीएनए कोशिका में कैसे उपस्थित होता है, इसे क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं पैकिंग, है ना। क्या बोलते हैं, डीएनए क्या होता है, पैक, पैक्ड होता है, क्रोमोसोम के फॉर्म में होता है। तो वही डीएनए की पैकिंग, पैकिंग क्या होती है वो पढ़ के जाएंगे, न्यूक्लियोसोम, इसी में क्या बनता है, न्यू पैकिंग के दौरान ही न्यूक्लियोसोम बनता है। तो न्यूक्लियोसोम क्या होता है ये भी पढ़ के जाएंगे, क्या होता है न्यूक्लियोसोम, याद रखिएगा। साथ साथ सेंट्रल डोगमा क्या है, central dogma of molecular biology, यानी आणविक जीव विज्ञान का केंद्रीय सिद्धांत क्या होता है, किसने दिया है, तो किसने दिया है, क्रिक ने दिया है। ये भी पढ़ के जाएंगे कि डीएनए, डीएनए निर्माण की प्रक्रिया को बोलते हैं द्विगुणन, डीएनए से आरएनए के निर्माण की प्रक्रिया को बोलते हैं, डीएनए से डीएनए के निर्माण की प्रक्रिया को बोलते हैं रिप्लिकेशन, डुप्लीकेशन या फिर द्विगुणन हिंदी में। और साथ साथ डीएनए से आरएनए के निर्माण की प्रक्रिया को बोलते हैं ट्रांसक्रिप्शन यानी अनुलेखन, और आरएनए से प्रोटीन के निर्माण की प्रक्रिया को बोलते हैं ट्रांसलेशन। तो आप क्या करेंगे, रिप्लिकेशन क्या होता है, रिप्लिकेशन की मैकेनिज्म क्या होती है पढ़ के जाएंगे, ट्रांसक्रिप्शन क्या होता है, ट्रांसक्रिप्शन की मैकेनिज्म क्या होती है पढ़ के जाएंगे, और साथ साथ ट्रांसलेशन क्या होता है, इसकी मैकेनिज्म क्या होती है भी पढ़ के जाएंगे। एग्जाम में सवाल इससे आते हैं श्योर, याद रखिएगा। अगली बातें करेंगे हम लोग क्या कि अब हम क्या करेंगे, प्रूफ पढ़ के जाएंगे कि हमारे पास क्या प्रूफ है, क्या एविडेंस है कि डीएनए ही जीवों का अनुवांशिकी पदार्थ होता है। तो आप इसमें दो प्रूफ पढ़ के जाएंगे, ग्रिफिथ का ट्रांसफॉर्मिंग एक्सपेरिमेंट और हर्षे और चेस का T two bacteriophage experiment, इसके बारे में आप क्या करके पढ़ के जाएंगे, सवाल इससे आता है श्योर, ठीक है। आगे देखेंगे कि जेनेटिक कोड क्या होता है। तो एमआरएनए पे जो इंफॉर्मेशन कोडेड फॉर्म में होती है उसे क्या बोलते हैं, जेनेटिक कोड बोलते हैं। तो जेनेटिक कोड क्या होता है और इसके साइलेंट फीचर क्या है, माने इसके गुणधर्म क्या है, ये भी पढ़ के जाएंगे। यहां आप पढ़ के जाएंगे स्टार्टिंग कोडान क्या है, तो ए यू जी को बोलते हैं स्टार्टिंग कोडान। इसके डुअल नेचर होते हैं, स्टार्टिंग कोडान माने ये ट्रांसलेशन को प्रारंभ भी करता है और साथ साथ मेथियोनिन एमिनो अम्ल को कोड भी करता है, तो ये भी पढ़ के जाएंगे। और साथ साथ समापन कोडान कौन कौन से हैं, तो U A A, U A G और यू जी ए पढ़ के जाएंगे, है ना। क्या क्या होते हैं और उनके क्या क्या गुणधर्म है आप पढ़ के जाएंगे। क्या आता है जेनेटिक कोड और उसके गुणधर्म क्या है, समापन कोडान क्या है, प्रारंभिक कोडान क्या है, पढ़ के जाएंगे। लैक ओपेरान क्या होता है ये भी पढ़ के जाएंगे, ठीक है, याद रखिएगा जीन रेगुलेशन में टॉपिक है लैक ओपेरान, बहुत इंपॉर्टेंट है, पिछले वर्षों में बार बार पूछा गया, तो आप पढ़ के जाएंगे, हो सकता है इस साल भी आ जाए, ठीक है। आगे पढ़ के जाएंगे human genome project H G P, मानव जीनोम परियोजना, उद्देश्य क्या था, क्यों किया गया और इसके गुणधर्म, इसके रिजल्ट क्या निकले हैं भी पढ़ के आप जाएंगे। साथ ही साथ मानव जीनोम परियोजना का जो एप्लीकेशन है वो पढ़ के जाएंगे। इसी में आता है डीएनए फिंगरप्रिंटिंग, तो आप लोग डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के बारे में पढ़ के जाएंगे। साथ ही साथ डीएनए को काटने वाले एंजाइम कौन सा है वो पढ़ के जाएंगे, रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज क्या होता है पढ़ के जाएंगे। और साथ साथ डीएनए को आपस में जोड़ने वाला एंजाइम कौन सा है, नाम है डीएनए लाइगेज, इसके बारे में भी पढ़ के जाएंगे। एक नंबर में या कई नंबर में सवाल बार बार पूछा गया है, ठीक है। अगर आप लोगों को जो टॉपिक समझ में ना आए तो आप लोग कमेंट बॉक्स में मेंशन करें, तो मैं क्या करूंगा, उस टॉपिक का वीडियो बना के अपलोड कर दूंगा यथासंभव, जितना मुझसे हो सकेगा, ठीक है, तो याद रखिएगा। तो अब हम क्या करेंगे, नए चैप्टर का Postmortem करना प्रारंभ करेंगे।
तो आइए
अब अगले चैप्टर का Postmortem करना प्रारंभ करते हैं, जिसका नाम क्या है, चैप्टर नंबर 7।
नंबर एट।
चैप्टर को हटा दिया गया है। तो अब देखेंगे human health and disease chapter number 8, मानव स्वास्थ्य एवं बीमारियां, इसके बारे में क्या करेंगे, चर्चा करेंगे। तो देखिए इसमें क्या पढ़ के जाएंगे, सबसे पहले इन्फेक्शियस डिजीज क्या है, नॉन इन्फेक्शियस डिजीज क्या है, यानी संक्रामक बीमारी क्या है और असंक्रामक बीमारी क्या है। याद रखिएगा सबसे खतरनाक संक्रामक बीमारी कौन सी होती है, एचआईवी या इसे बोलते हैं एड्स। बीमारी क्या है, एड्स, किससे होती है, एचआईवी से। और सबसे खतरनाक या घातक असंक्रामक बीमारी कौन सी है, कैंसर, याद रखिएगा। अब फिर क्या करेंगे, वायरस से होने वाली बीमारी कौन सी है, उसके एग्जाम्पल क्या है, याद रखेंगे। बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी कौन सी है वो याद रखेंगे। प्रोटोजोआ से होने वाली बीमारी कौन सी है वो याद रखेंगे। हेलमिन्थ से होने वाली बीमारी कौन सी है वो भी क्या करेंगे, याद रखेंगे। तो कम से कम इन दोनों क्या दो दो एग्जाम्पल याद रखेंगे कि वायरस से होने वाली बीमारी कौन सी है, जैसे कॉमन कोल्ड हो गया, इन्फ्लुएंजा हो गया, ये सब किससे है, ये सब हो गया वायरस से होने वाली बीमारी है। और बैक्टीरिया जैसे टाइफाइड हो गया, निमोनिया हो गया, ये सब किससे होते हैं, टाइप किससे होती है, बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी। प्रोटोजोआ से जैसे देख सकते हैं स्लीपिंग सिकनेस है, है ना, आ, मलेरिया हो गया, और क्या अमीबिक डिसेंट्री हो गया, सब किससे होने वाली बीमारी है? ये सब है प्रोटोजोआ से होने बीमारी है। हेलमिंथ से होने वाली बीमारी जैसे क्या फाइलेरिया हो गया, है ना, ये होता है, एस्केरियासिस हो गया, तो सब क्या नाम याद रखेंगे। साथ ही साथ विडॉल टेस्ट, जो टाइफाइड का कंफर्मेशन टेस्ट कौन सा होता है? विडॉल टेस्ट होता है, या प्राइमरी टेस्ट कौन सा होता है? विडॉल टेस्ट। तो विडॉल टेस्ट किसका टेस्ट है? टाइफाइड के बारे में पता लगाने के लिए, तो याद रखिएगा ये भी। साथ साथ जो प्लाज्मोडियम का लाइफ साइकिल क्या है, प्लाज्मोडियम का लाइफ साइकिल या मलेरिया का क्या करना है, डिटेल एक्सप्लेनेशन करना है। मलेरिया किससे होता है? टाइफाइड किससे होता है? प्ला, प्लाज्मोडियम से होता है। तो क्या करेंगे, प्लाज्मोडियम का लाइफ साइकिल या फिर मलेरिया का डिटेल एक्सप्लेनेशन के बारे में क्या करेंगे आप लोग पढ़ लेंगे, याद रखिएगा। अगली बात हम क्या पढ़ेंगे, इम्यूनिटी क्या होती है, यानी प्रतिरक्षा प्रणाली क्या है, याद रखेंगे। इसके प्रकार कौन से हैं, इन्नेट इम्यूनिटी क्या है, एक्वायर्ड इम्यूनिटी क्या है, यानी सहज और उपार्जित प्रतिरक्षा क्या होती है, इसके बारे में याद रखेंगे। सक्रिय प्रतिरक्षा क्या है, निष्क्रिय प्रतिरक्षा क्या है, इसके बारे में याद रखेंगे। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार सवाल इससे पूछा गया है। साथ साथ एंटीबॉडी की संरचना क्या होती है, जो वाई का एंटीबॉडी होता है उसकी संरचना क्या होती है, एंटीबॉडी को कौन उत्पन्न करता है, तो बी लिम्फोसाइट उत्पन्न करता है। याद रखेंगे बात है ना कि एंटीबॉडीज क्या होती है, इसकी संरचना क्या होती है, इसको उत्पन्न कौन करता है। साथ साथ एड्स के बारे में, एड्स का फुल फॉर्म क्या होता है, एचआईवी का फुल फॉर्म क्या होता है, एड्स किससे होता है, संक्रमण कैसे होता है, है ना, इसका रोकथाम कैसे करेंगे, है ना, बचाव कैसे करेंगे, ठीक है, और कैसे एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति में फैलता है, सब बातें क्या करेंगे, याद रखेंगे। साथ साथ कैंसर क्या होता है, कैंसर के प्रकार क्या होते हैं, तो दो प्रकार का होता है, बिनाइन कैंसर और प्रो, और क्या बोलते हैं, एक होता है बिनाइन कैंसर और एक होता है मैलिग्नेंट कैंसर, तो याद रखेंगे, है ना। और साथ साथ मेटास्टेसिस, जो कैंसर की सबसे खतरनाक अवस्था होती है उसे क्या बोलते हैं, मेटास्टेसिस, तो वो भी क्या करेंगे, पढ़ के जाएंगे। जिसमें क्या होता है, जिसमें कैंसर वो टुकड़ों टुकड़ों में टूट करके एक जगह से पूरी बॉडी में फैलने लगता है, तो इसमें क्या मेटास्टेसिस के बारे में याद रखेंगे। फिर कैंसर का डायग्नोसिस, कैंसर क्या करेंगे, कैंसर का डायग्नोसिस कैसे होता है ये, ये पढ़ के जाएंगे। तो कैंसर का डायग्नोसिस कैसे होता है पढ़ के जाएंगे। कैंसर का ट्रीटमेंट माने कैंसर का पता कैसे लगाते हैं, जैसे बायोप्सी हो गया, सीटी स्कैन हो गया, एमआरआई हो गया, है ना, तो ये सब क्या करेंगे, एमआरआई का फुल फॉर्म क्या होगा, सीटी स्कैन का फुल फॉर्म क्या होगा, तो ये सब क्या करेंगे आप लोग फुल फॉर्म भी पढ़ के जाएंगे और साथ साथ उसके बारे में भी पढ़ के जाएंगे। और ट्रीटमेंट, इसका उपचार कैसे करते हैं, जैसे सर्जरी कर सकते हैं, कीमोथेरेपी करते हैं, इम्यूनोथेरेपी करते हैं, इस सब बारे में उपचार भी इसके बारे में क्या कैंसर के बारे में पढ़ के आप जाएंगे। साथ साथ ड्रग्स क्या होते हैं, अब ड्रग्स के बारे में पढ़ के जाएंगे। ओपियोइड क्या होता है, जिसे हम अफीम बोलते हैं, है ना, किससे मिलता है, तो अफीम पौधे से मिलता है, इसका नाम क्या है, पॉपी प्लांट या पैपेवर सोमनीफेरम, है ना। अगर पूछे हेरोइन का रासायनिक नाम क्या है, क्या बताएंगे, डाई एसिटाइलिन मॉर्फिन होता है, तो याद रखिएगा, ठीक है। और साथ साथ कैनाबिनॉइड, कैनाबिनॉइड क्या होता है, किससे मिलता है, तो याद रखिएगा किससे मिलता है कैनाबिनॉइड, कैनाबिनस सटाइवा से मिलता है, जो नेटिव प्लांट कहाँ का, अमेरिका का, याद रखिएगा। और साथ में कोकेन क्या होता है, इसे कोक बोलते हैं, कोका बोलते हैं, तो याद रखिएगा कोका क्या होता है, एरिथ्रोजाइलम कोका प्लांट से मिलता है, इसके बारे में क्या आप पढ़ के जाएंगे क्या होता है कोकेन। तो ओपियोइड क्या होता है, कैनाबिनॉइड क्या होता है और कोकेन क्या होता है, इसके बारे में क्या आप पढ़ के जाएंगे, ठीक है। और साथ साथ कि, अ, जो ड्रग्स का एडिक्शन होता है, एडिक्शन के बारे में पढ़ के जाएंगे। और तो आप एलएसडी के बारे में पढ़ के जाएंगे। एलएसडी का पूरा नाम क्या होता है, लाइसर्जिक एसिड डाईएथिल एमाइड। और साथ साथ एलएसडी का सोर्स क्या होता है, तो एक फंगाई नाम है क्लेविसेप्स परप्यूरा, इससे मिलता है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, अगले चैप्टर का Postmortem करना प्रारंभ करेंगे। तो आइए अब अगले चैप्टर का Postmortem करना प्रारंभ करते हैं। तो अगला चैप्टर कौन सा है, चैप्टर नंबर 9 को सिलेबस से हटा दिया गया, तो चैप्टर नंबर कौन सा बचा, 10। तो चैप्टर नंबर 10 जो है, नाम उसका क्या है, माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर, माने मानव कल्याण में सूक्ष्म जीव। तो देखिए सूक्ष्म जीव क्या होते हैं, यानी ऐसे जीव, ऐसे जीव जिनको हम सूक्ष्मदर्शी की सहायता से देखते हैं उसे क्या बोलते हैं, सूक्ष्म जीव कहते हैं। तो सूक्ष्म जीव क्या होते हैं और इनका उपयोग क्या होता है, बात याद करेंगे। जैसे पहला सूक्ष्म जीव क्या है, लैब। आप लोग नाम सुने होंगे लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया। क्या है, लैक्टोबैसिलस जिसको बोलते हैं, लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया। तो जो क्या दूध को दही में बदल देता है। तो अब क्यों, जो अब दूध की क्वालिटी क्या करता है, बढ़ा देता है। क्या करता है, दूध की गुणवत्ता बढ़ा देता है। देखिए दूध में विटामिन सी नहीं होता है, दही में विटामिन सी कुछ मात्रा में बन जाता है। साथ ही साथ जो है दूध में विटा-, विटामिन बी ट्वेल्व नहीं होता है और दही में विटामिन बी ट्वेल्व होता है। कुछ लोग दूध को पचा नहीं सकते क्योंकि उसमें लैक्टोज शर्करा होती है, लैक्टोज इंटॉलरेंस होते हैं, लेकिन दही को इजीली डाइजेस्ट किया जा सकता है। याद रखेंगे। तो दू-, दूध की गुणवत्ता क्या करता है, दही में बदल करके उसकी गुणवत्ता को बढ़ा, बढ़ा देता है। कौन, लैब बैक्टीरिया, है ना। अब ऐसे क्या, ईस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। ईस्ट, ईस्ट के बारे में आप लोग पढ़ के जाएंगे। कौन सा है, सैक्रोमाइसिस सेरेवेसी, इसे बोलते हैं बेकर्स ईस्ट या ब्रेवर्स ईस्ट। बेकर्स ईस्ट क्यों बोलते हैं, क्योंकि इसका उपयोग बेकरी उद्योग में करते हैं, जो टोस्ट वगैरह बनाने के लिए किया जाता है। साथ ही साथ इसका उपयोग, अ, एल्कोहल इंडस्ट्री में भी होता है, एल्कोहल के निर्माण में, इसलिए इसे क्या बोलते हैं, एल्कोहल एक पेय पदार्थ है, इस वजह से क्या बोलते हैं, इसे ब्रीवर्स ईस्ट बोलते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। फर्मेंटर क्या होता है, बायोरिएक्टर क्या होता है, जो एल्कोहल इंडस्ट्री या कोई अन्य इंडस्ट्री है जिसमें हम लोग क्या एक जिन बड़े बर्तन का उपयोग करते हैं क्या करने के लिए, फर्मेंटेशन या किण्वन कराने के लिए करते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं, फर्मेंटर। क्या बोलते हैं, फर्मेंटर। अगर वही बहुत बड़ा होगा उसे क्या बोलेंगे, बायोरिएक्टर, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, अब इसका डिटेल तो बता नहीं सकता, पर इस बारे में आप लोग क्या करेंगे, पढ़ के जाएंगे, ठीक है। अब पेनिसिलिन क्या होता है, किससे मिला, किसने खोजा, है ना, ये सब बातें भी पढ़ के जाएंगे। क्या होता है पेनिसिलिन, तो पेनिसिलिन एक एंटीबायोटिक है, प्रतिजैविक दवा है, जिसको सबसे पहले किसने खोजा था, जेंडर फ्लेमिंग ने खोजा था। किसमें से खोजा था, इसको पेनिसिलियम नोटेटम फंजाई से खोजा था। देखो उस क्या हुआ, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान ये अध्ययन कर रहे थे स्टेफाइलोकोकस बैक्टीरिया पे, जिसकी वजह से क्या, जहां घाव लगती थी स्टेफाइलोकोकस बैक्टीरिया का संक्रमण होता था और घाव में सड़न उत्पन्न जाती थी। तो अब क्या हुआ, ये उसी पे अध्ययन कर रहे थे और साथ साथ ही किस पे, एक फंजाई पे भी अध्ययन कर रहे थे जिसका नाम क्या था, पेनिसिलियम नोटेटम। तो इन्होंने पेनिसिलियम नोटेटम से कुछ जैव सक्रिय अणुओं, कुछ पदार्थ को निकाला, जिससे क्या हुआ, जिससे वो मर जा रहे थे, उसकी ग्रोथ को रोक सकते थे। इस तरह से क्या बोला गया, एंटीबायोटिक। तो एंटीबायोटिक की खोज सबसे पहले किसने की थी? सबसे पहले खोज किसने की थी? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी। किसमें से की थी? पेनिसिलियम नोटेटम से। और इन्होंने फ्लोरी और चेन, दो इंडस्ट्रियलिस्ट थे, इनकी सहायता से क्या किया, माने उन्होंने इन्हें रिस्पॉन्स किया, रिस्पॉन्सर थे इनके, है ना, रिस्पॉन्स किया, पैसा वगैरह दिया। तो इन्होंने क्या पेनिसिलिन को बड़े मात्रा में बनाया। किससे बनाया? पेनिसिलियम क्राइसोजेनम से। पेनिसिलियम क्राइसोजेनम से क्या किया, पेनिसिलिन की औद्योगिक स्तर पर निर्माण किया गया, है ना। तो याद रखिएगा। तो जब इनको नोबेल प्राइज मिला तो उनमें तीन लोग शामिल थे। कौन कौन से? फ्लोरी, चेन और अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। बात याद रखेंगे, ठीक है। तो पेनिसिलिन के बारे में याद रखेंगे। पेनिसिलिन की खोज की वजह से क्या हुआ, प्लेग, जिसे हम काली मौत किसे बोलते थे, प्लेग, वूपिंग कफ, है ना, जिसे हम काली खांसी बोलते थे, या आ, काली खांसी कहते हैं, या फिर डिप्थीरिया जिसे गल घोटू कहते हैं, या लेप्रोसी कुष्ठ रोग, इन जैसी घातक बीमारियों का भी इलाज संभव हो पाया। इन सभी बीमारियों से पहले बहुत लोग मरे हैं, है ना, प्लेग से लाखों लोग मरे हैं, है ना, याद रखिएगा। तो इन सब का इलाज किसकी वजह से संभव हो पाया? पेनिसिलिन की खोज की वजह से, जो एंटीबायोटिक की खोज की वजह से क्या हो गया, इन सभी जो पहले बहुत खतरनाक बीमारियां थी उनका इलाज संभव हो पाया। आगे बात करें क्या कि आप लोग देखे होंगे बोतल का जूस, बोतल के जूस में कोई किसी तरह का फाइबर वगैरह नहीं होता है, तो उनमें क्या एमाइलेज और लाइपेज एंजाइम मिलाया जाता है, जो क्या करते हैं उनमें जो भी फाइबर वगैरह होते हैं उन्हें क्या करता है, डाइजेस्ट करता है। तो जो बोतल के जो जूस आते हैं उनको क्लेरिफाइड करने के लिए, क्लैरिफाई करने के लिए, एकदम माने साफ बनाने के लिए क्या होता है, उसमें एमाइलेज और लाइपेज एंजाइम मिलाया जाता है। ये किससे मिलते हैं? माइक्रोब की सहायता से उत्पन्न किए जाते हैं। तो ये बात याद रखेंगे कि जो बोतल के जूस होते हैं उनमें जो क्लियरिटी के लिए क्या मिलाते हैं, एमाइलेज और लाइपेज मिलाते हैं, याद रखिएगा। अब साथ साथ कुछ जैव सक्रिय अणुओं के बारे में हम पढ़ेंगे कि इनको किन किन जीवों से उपयोग, माने किन किन जीवों से प्राप्त करते हैं, उनका उपयोग क्या है। तो जैसे बात करेंगे पहला जैव सक्रिय अणु की स्ट्रेप्टोकाइनेज, इसे क्या बोलते हैं, क्लॉट ब्लस्टर कहते हैं। इसका उपयोग नसों में जो खून का थक्का जम जाता है उसे जमाने, उसे क्या गलाने के लिए इसका उपयोग करते हैं। तो जैसे अगर मान लो हृदय की नस में क्या हो गया, थक्का बन गया, जो कोरोनरी आर्टरी वगैरह है, तो क्या होगा, हार्ट अटैक हो सकता है, हार्ट फेलियर हो सकता है। तो इसे रोकने के लिए क्या यूज करते हैं, स्ट्रेप्टोकाइनेज एंजाइम का यूज करते हैं। किससे मिलता है, स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया से मिलता है। कौन, स्ट्रेप्टोकाइनेज। क्या है, जैव सक्रिय अणु। बात करेंगे साइक्लोस्पोरिन ए की, ये क्या है, एक इम्यूनोसप्रेसिव मेडिसिन है। क्या है, इम्यूनोसप्रेसिव मेडिसिन। इसका उपयोग कब करते हैं, जब आर्गन ट्रांसप्लांट होता है, अंग का प्रत्यारोपण होता है, तो अब क्या हमारी जो बॉडी एक्सेस रिस्पॉन्स करते हैं उस ऑर्गन को रिजेक्ट ना कर दे, तो उसके रिजेक्शन को रोकने के लिए हम क्या करते हैं, उसे हम क्या, उस व्यक्ति को हम क्या देते हैं, साइक्लोस्पोरिन ये देते हैं। क्या है, इम्यूनोसप्रेसिव एजेंट है या दवा है। किससे मिलता है, ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम फंजाई से मिलता है। अगला एग्जाम्पल बात करेंगे स्टैटिन। स्टैटिन क्या है, ब्लड कोलेस्ट्रॉल लोवरिंग एजेंट है। क्या है? ब्लड कोलेस्ट्रॉल लोवरिंग एजेंट है, जो ब्लड में उपस्थित, जो नसों में जो कोलेस्ट्रॉल जमा हो जाता है उसको कम करने के लिए किसका उपयोग करते हैं? स्टेटिन का उपयोग करते हैं। किससे मिलता है? मोनास्कस परप्यूरियस एक फंगाई है, इससे मिलता है, याद रखिएगा। अब जो है, अब हम पढ़ेंगे माइक्रोब्स का उपयोग सीवेज ट्रीटमेंट में। किसमें? सीवेज माने होता है जो वाहित मल है, इनके ट्रीटमेंट में, इनके उपचार में क्या उपयोग होता है, ये सब पढ़ेंगे। वीओडी क्या होता है, सीओडी क्या होता है, बीओडी सीओडी को कम करेंगे, ये सब बातें क्या, ये सब आप लोग पढ़ के जाएंगे, याद रखिएगा। और साथ साथ कि जो माइक्रोब्स है, सूक्ष्म जीव है, इनका जैव गैस के उत्पादन में क्या भूमिका होती है, आप पढ़े होंगे गोबर गैस, जैव गैस, है ना। तो क्या होते हैं, जो चौपाए होते हैं उनकी आंत में क्या होते हैं, मेथेनोजन होते हैं, जो मेथेन उत्पन्न करते हैं, तो मेथेन को ही क्या बोलते हैं, बायोगैस बोलते हैं। बायोगैस के उत्पादन में सूक्ष्म जीवों की क्या भूमिका होती है, आप भी पढ़ के क्या। बायो कंट्रोल एजेंट के रूप में सूक्ष्म जीवों का उपयोग, तो जो पीड़कनाशक होते हैं या खेत में जो कीट वगैरह होते हैं उनको नियंत्रित करने के लिए ऑर्गेनिक खेती में हम जैसे एग्जाम्पल में पढ़ेंगे बैकुलो वायरस क्या होता है, तो बैकुलो वायरस के बारे में आप पढ़ के जाएंगे। स्पेसिफिक है, ये कुछ ही जीवों क्या करता है, जो कुछ ही कीट वगैरह है इनको खा जाता है, नष्ट कर देता है। तो आप इसके बारे में क्या बायो कंट्रोल एजेंट में आप पढ़ के जाएंगे, ठीक है। अगला बात करेंगे कि सूक्ष्म जीवों का उपयोग बायो फर्टिलाइजर के रूप में क्या होता है, पढ़ के जाएंगे। जैसे नॉस्टॉक इना बिना है, है ना, इन सब के बारे में क्या पढ़ के जाएंगे आप लोग, ठीक है। और साथ ही साथ सिंगल सेल प्रोटीन के बारे में भी पढ़ के जाएंगे, क्या होता है सिंगल सेल प्रोटीन, कभी-कभी पूछ लेता सवाल, है ना। तो आशा कर रहा हूं आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, समझ में आ रहा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना भूले न, ठीक है, ताकि इतनी मेहनत करके मैं बना रहा हूं वीडियो, ताकि कुछ तो मुझे मोटिवेशन मिले, समझ रहे हैं आप लोग। चलिए तो अब क्या करेंगे, अब हम सेकेंड पार्ट में जो रिमेनिंग पोर्शन बच गए हैं उनका Postmortem करेंगे कि उनसे कौन-कौन सवाल आ सकते हैं, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही, tata bye bye. Share subscribe करना ना भूलिएगा, ठीक है। चलिए।